बहुत अच्छा लग रहा है और अभिभूत हैं हम, प्रसन्न हैं, अद्भुत।
जी।
और मैं बोलता हूँ, गर्व से बोल रहा हूँ कि ये जीत जो है हमारे नौजवान अधिवक्ताओं की जीत है और ये जीत मैं अपने नौजवान अधिवक्ताओं को समर्पित करता हूँ।
जी।
उनका ये प्रतिनिधि शैलेंद्र उनके हर सुख दुख में, उनकी हर समस्या में उनके साथ खड़ा रहेगा।
गिनती के पहले हमको लगा कि शायद मेरी भी सफलता होने वाली नहीं है, लेकिन बाद में हमारे President महोदय ने कहा कि धैर्य रखिए और आपको सफलता मिलेगी।
अच्छा। जी।
इसके लिए मैं अपने मित्रों को, महिलाओं जो हमारे मित्र हैं, बुजुर्ग हैं और यंग से एडवोकेट्स हैं, सबको बधाई देता हूं जो उन्होंने सहयोग हमें वोट के रूप में आशीर्वाद दिया है।
जी। जी।
जब संक्रमण का दौर चल रहा था और बहुत बुरा काल था, जिंदगी में भगवान न करे कि ऐसा समय देखने को मिले।
जी।
और इन्होंने सेक्रेटरी जनरल के रूप में जो काम किया है उसे ऐतिहासिक माना जा सकता है।
नमस्कार, मैं साकेत कुमार, आप Live Cities देख रहे हैं। इस वक्त मैं पटना हाईकोर्ट के पास हूं, जहां पे एडवोकेट एसोसिएशन का चुनाव कल हुआ था और आज मतगणना चल रही थी। उनतालीस सौ से ज्यादा वकीलों ने वोट किया था और जो President के अनेकों पदों के लिए गिनती अभी भी जारी है, लेकिन President का जो चुनाव करना था मतदाताओं के, ये चुन लिए गए हैं। शैलेंद्र कुमार सिंह पूरा नाम हुआ आपका, कितने वोटों से जीते?
सेवेंटी फाइव वोट से।
75 मार्जिन रहा 75 का।
या या हम बहुत अच्छा लग रहा है और अभिभूत हैं हम, प्रसन्न हैं।
कैसा लग रहा है सर? जी। उनचालीस सौ से ज्यादा वोटर थे जिन्होंने आपको चुना है, अब उनकी उम्मीदों पे खरा उतरिएगा?
भरपूर प्रयास करूंगा, यथासंभव प्रयास करूंगा, निश्चित।
जी। कल भी जब यहाँ पे मैं आया था रिपोर्टिंग के लिए, जब लोगों से बातचीत चल रही थी, जो वकील आपको वोट किए हैं, जब उनसे बातचीत चल रही थी तो उन्होंने कहा कि काफ़ी ज़्यादा समस्या है, पार्किंग की समस्या है, सिटिंग अरेंजमेंट की समस्या है, तो तमाम समस्याओं को अब आपको हल करना है, तो कैसे कीजिएगा, कैसे उनकी उम्मीदों पर खरा उतरिएगा?
देखिए, उसके लिए अभी जब हमारी नई कमेटी गठित हो रही है उसके साथ एक बैठक की जाएगी और उसके उपरांत जो हमारे स्ट्रेटजीज होंगे उस पर हम वर्कआउट करेंगे और प्रमुखता से जो तमाम जो समस्याएं हैं उसको एड्रेस किया जाएगा।
जी। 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 President पद के लिए पंद्रह लोगों ने नॉमिनेशन करवाया था, उन पंद्रह में से जितने भी वकील साथी आपके हैं उन्होंने आपको चुना है, कितना खुशी हो रहा है इसके लिए?
अद्भुत। और मैं बोलता हूँ, गर्व से बोल रहा हूँ कि ये जीत जो है हमारे नौजवान अधिवक्ताओं की जीत है और ये जीत मैं अपने नौजवान अधिवक्ताओं को समर्पित करता हूँ।
जी। जिन लोगों ने आपको वोट किया है, क्या कुछ मैसेज दीजिएगा उनको?
मैं उनको मैसेज एक दे, देना चाहूँगा कि उनका ये प्रतिनिधि शैलेंद्र उनके हर सुख दुख में, उनकी हर समस्या में उनके साथ खड़ा रहेगा।
जी। चलिए, साथ ही हमारे साथ बातचीत करने के लिए जनरल सेक्रेटरी भी हैं, इनका भी चुनाव हो गया है।
गिनती चल रही थी दिन भर, कैसा लग रहा था जब गिनती चल रही थी तो?
गिनती के पहले हमको लगा कि शायद मेरी भी सफलता होने वाली नहीं है, लेकिन बाद में हमारे President महोदय ने कहा कि धैर्य रखिए और आपको सफलता मिलेगी।
अच्छा। जी।
और हमारे मतदाता जो हमारे वकील भाई लोग थे, वो लोगों ने बहुमत के साथ टोटल 741 वोट दिया।
जी। सात सौ इकतालीस वोट आपको मिले हैं।
जी हाँ, सेकंड थे उनको तीन सौ उनतीस वोट मिला।
जी, मतलब काफी ज्यादा मार्जिन है चार सौ का।
हाँ, पौने चार सौ के आसपास मार्जिन से हम जीते।
जी।
इसके लिए मैं अपने मित्रों को, महिलाओं जो हमारे मित्र हैं, बुजुर्ग हैं और यंग से एडवोकेट्स हैं, सबको बधाई देता हूं जो उन्होंने सहयोग हमें वोट के रूप में आशीर्वाद दिया है।
जी। जी।
उस आशीर्वाद देने का मेन पर्पस था कि हमने शुरू से ही, जिस समय कोरोना पीरियड था, उस समय वैक्सीनेशन सेंटर पर रखकर हमारे President महोदय तत्कालिक उस समय सेक्रेटरी जनरल हुआ करते थे, इनके निर्देशानुसार और साथ में ये भी रहते थे, हम लोगों ने पूरे जी जान से जान हथेली पर रखकर अपने अधिवक्ता बंधुओं को सेवा किया।
हम्म। जी। मतलब उस वक्त जो पद उनका था वो पद आपने ले लिया, मतलब काफी ज्यादा उनका एक तरह से प्रेम आशीर्वाद ये आपके ऊपर रहा, मार्गदर्शन भी रहा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम लोग एक दूसरे के पूरक रहे हैं।
जी।
एक कहना तो अलग बात है कि कितना किसका आशीर्वाद मिला, लेकिन जरूर हम लोग का एक दूसरे का आशीर्वाद मिला।
जी।
उस समय हमारे माननीय President महोदय सेक्रेटरी जनरल थे और हम ज्वाइंट सेक्रेटरी एज इंचार्ज भी सेक्रेटरी जनरल कह सकते हैं।
जी। जी।
इनके सामंजस्य से, इनके रिकमेंडेशन से हमने सेवा किया। इन्होंने भी जोर जान लगाकर जान वहाँ हथेली पकड़ सेवा किया। हम लोगों का सहयोग रहा और हमारे मित्रों ने हम लोगों को।
शैलेंद्र जी एक बात बताइए, जैसे कि आपके साथी जयशंकर जी ने कहा है कि जिस टाइम वोटिंग काउंटिंग चल रहा था तो काउंटिंग के वक्त ही आप इनका हौसला अफजाई कर रहे थे, तो उस वक्त तो आपका भी काउंटिंग चल रहा होगा, क्या आपके अपने लिए डर नहीं था या पहले से निश्चिंत थे आप?
नहीं नहीं नहीं, मेरी मेरी धड़कनें तो थोड़ी तेज हो ही रही थी, लेकिन प्रश्न है कि हम अपने भाई को उसकी अभिव्यक्ति नहीं कर रहे थे कि मेरी भी धड़कन तेज है।
जी। जी।
मेरा ये कर्तव्य बनता था कि मैं ढाढ़स बताऊं और मैं इनके प्रति अस्वस्थ था अपने से ज़्यादा इस बात के लिए कि जब संक्रमण का दौर चल रहा था और बहुत बुरा काल था, ज़िंदगी में भगवान न करे कि ऐसा समय देखने को मिले, उस समय हम लोग, हमारे संघ ने ये निर्णय लिया कि हम अपने अधिवक्ताओं को वैक्सीनेशन कराएंगे, उनकी टेस्टिंग कराएंगे और उसके लिए उस समय के सेक्रेटरी जनरल होने के नाते ये हमारे ज्वाइंट सेक्रेटरी थे, सीनियर ज्वाइंट सेक्रेटरी थे, तो इनको मैंने वहाँ पे जिम्मेवारी दी और उस जिम्मेवारी को इन्होंने बखूबी निभाया।
जी। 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 जी।
मैं एक वाकया बताता हूँ कि जब आपको याद होगा कि जब हर प्रतिदिन लगता था कि पता नहीं कैसे ये लोग हॉस्पिटल तक पहुँचते पहुँचते चले जा रहे हैं, यह शख्स डेली सेंटर पे, वैक्सीनेशन सेंटर पे पहुंचता था और एक दिन इसकी तबीयत खराब हुई, खांसी सर्दी हुआ और सेक्रेटरी जनरल होने के नाते मैंने मना किया कि भाई तू चार दिन मत जा, नहीं तो अगर तुमको कुछ हो गया तो ये जिम्मेवारी मेरे ऊपर आएगी।
जी। जी।
चार दिन के बाद जब ये थोड़ी सी तबीयत इनकी ठीक हुई तो यह पुनः उसी गति से और उसी तन्मयता से वकीलों का सेवा किया, चाहे वो वैक्सीनेशन हो या टेस्टिंग हो, ये सारा कार्य इन्होंने बड़ी तन्मयता से की। तो वकील समाज उसको याद रखा था और उसको वकीलों ने अपने आशीर्वाद के रूप में, मत के रूप में इनको दिया है।
जी।
और आज ना ये निश्चित।
और आपको भी। सलीम जी, एक सवाल रहेगा। अ, कल जब मैं यहाँ पे पहुंचा हुआ था तो एक महिला वकील थी, उन्होंने कहा, जब मैंने पूछा कि अलग-अलग लोगों को चुनते हैं, ठीक है, तो आपकी विचारधारा आपस में मिल नहीं सकते, लेकिन उनका ये कहना था कि जब परिवार की मुखिया सही होंगे तो वो सबको साथ में बांध के रखेंगे।
रंजना,
अब ये जो एडवोकेट एसोसिएशन का चुनाव जो हुआ है, अब परिवार के आप मुखिया हैं, कैसे सबको एक साथ कीजिएगा, कोऑर्डिनेट कीजिएगा?
देखिए, मैं विगत दो टर्म से सेक्रेटरी जनरल था, तो कार्यकारिणी कैसे चलती है उसका अनुभव मुझे प्राप्त है।
जी। जी।
और ऐसे में सभी सदस्यों की आम सहमति बना करके चलाने का अनुभव मेरे पास है और उसका इस्तेमाल मैं अध्यक्ष के रूप में अवश्य करूंगा।
जी।
और मैं चाहूँगा कि जो अधिवक्ताओं के हित के लिए जो कार्य हों उसमें सभी लोग तन्मयता के साथ लगें और जयशंकर जी ये उदाहरण होंगे कि जो भी सदस्य अच्छे तरीके से अपने कार्य को संपादित करेगा, निश्चित रूप से हमारा वकील समाज उसको प्रमोट करेगा, उसको आशीर्वाद देगा।
जी। आप सबके साथी से बात कर लेते हैं। आप बताइए। जी बताइए मैम, अब President चुने जा चुके हैं, जनरल सेक्रेटरी चुने जा चुके हैं, कैसा लग रहा है?
हाँ।
बहुत अच्छा लग रहा है और सर उस लायक भी हैं और सर शुरू से कंटेस्टेड करते आए हैं और सर बहुत सपोर्ट सबको करते हैं।
जी।
अगर कोई न्यूली आए, मैं भी न्यू आई थी तो उस समय सर ने बिना जाने समझे सबसे पूछते हैं कैसी हो क्या हो, और हर किसी के बारे में जानना चाहिए।
जी।
कुछ भी प्रॉब्लम हो तो सर उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं।
जी।
तो
जब इन्होंने नॉमिनेशन करवाया था President पद के लिए, तो क्या आप लोगों का साथ उसी टाइम से था, मतलब विश्वास था कि जीतेंगे?
जी। बिल्कुल था, और हमारे लेडीज कॉमन रूम से तो एकदम ही था कि हम लोग लगा कि शैलेंद्र सर ही जीतेंगे और जीते ही भी, और हम लोग बहुत खुश हैं उसके लिए, बहुत खुश हैं।
जी। आपसे बताइए कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा।
आपके साथी अब शैलेंद्र जी President बन चुके हैं, कितनी खुशी हो रही है?
हाँ हाँ, बहुत बहुत खुशी हो रही है। हमें उम्मीद भी थी कि जो पहले से उम्मीद थी कि इन्होंने जितने कार्य किए हैं वो बहुत सराहनीय कार्य करते थे, इसलिए हमें पूरी आश्वस्त थे हम, क्योंकि हमारे भेलोर से हमारे एक साले के बीमार थे, वहाँ से हम छोड़कर इस इलेक्शन में खास करके इनको वोट देने के लिए वहाँ से मैं आया, खास करके इलेक्शन में वोट देने के लिए मैं आया हूँ वहाँ से, और उसका नतीजा भी मिले, मुझे मिला।
पहले से उम्मीद थी। जी। जी। अच्छा, और उसका नतीजा भी निकल गया, सकारात्मक रूप से आया है।
हाँ हाँ।
आपसे बताइए कैसा लग रहा है, आपके साथी President बने, जनरल सेक्रेटरी बने?
इतना आज अच्छा लग रहा है
जी।
और वो जो भी वोट मिला है इनको, चूँकि जात पात करते नहीं हैं, एक एडवोकेट्स के नाते और एक यंग हैं और समीकरण बहुत अच्छा रहा, मृदुभाषी हैं और इसी ख्याल से इनको वोट दिया गया है कि आगे चल करके जो एडवोकेट एसोसिएशन का पूरा जो जो हम लोगों का जो है अधिवक्ता जो का जो बैठने का अरेंजमेंट और सब कमाना है, संभालना है, और इससे इसके पहले जनरल सेक्रेटरी थे, उसमें भी अच्छा इनका रोल रहा है काम करने में।
जी। जी। दो साल अब कमान संभालना है इनको। जी। जी। उसी का नतीजा है कि आज ये President बने हैं।
उसी का नतीजा है कि ये President बनी है और इनका मेन तो है कि व्यवहार ही बहुत कुशल है, अच्छा है, कोई जोड़ नहीं है।
जी। जी।
यही कारण है कि इनको बहुत बहुमत लोग दिया जात।
चलिए आप बताइए, आप काफी करीब लग रहे हैं इनके शैलेंद्र जी के।
जी जी हम लोग साथ ही प्रैक्टिस शुरू किए थे और तब से साथ में 95 से और हर सुख दुख में साथ हैं हम लोग।
जी। जी।
पहले वाइस President इसने जीता उस टाइम भी हम लोग साथ में सेक्रेटरी जनरल थे संजोग सिंह नहीं भी थे उस टाइम कुछ घटना घट गया था उस टाइम में ये हम लोग खड़ा होकर मुकाबला किए और जीते हम लोग दो टर्म और फिर इस बार जीते।
जी। जी। तो आपसे ज्यादा तो कोई खुश नहीं होगा ना, 95 से आप इनके साथ हैं, 2023 आ गया, काफी ज्यादा खुशी है।
नहीं बहुत खुश है बहुत खुश हैं हम। हाँ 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 बहुत खुश हैं। आपको बहुत खुशी है।
अब दो साल के लिए जो इनको कमान मिला है President पद के लिए, क्या लगता है कि सही तरीके से उसका निर्वहन करेंगे पूरा?
हाँ हाँ। एकदम पूरा करेगा पूरा पूरा करेगा पूरा करेगा।
आप बताइए सर।
हाँ, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमारे मित्र शैलेंद्र कुमार सिंह जो कि पहले से भी काम करने के लिए जाने जाते थे और इन्होंने सेक्रेटरी जनरल के रूप में जो काम किया है उसे ऐतिहासिक माना जा सकता है।
जी। जी।
आज तक जितने लोग आए इतने बहादुरी के साथ इन्होंने किसी ने इतना जो समस्याएं समस्याएं थी उसको ख़त्म करने की कोशिश नहीं की और इन्होंने हमेशा देखा को किस कौन एडवोकेट है जो कष्ट में है, कौन एडवोकेट है जिसको मदद की आवश्यकता है।
जी।
और मैं इनके सुखद भविष्य की कामना करता हूं और भविष्य में ये बहुत काम करेंगे। इसी के साथ।
चलिए, तो देखिए जिस तरीके से एडवोकेट एसोसिएशन का चुनाव चल रहा था कल, यानी 7 अप्रैल था और कल चुनाव चला था और 8 अप्रैल को आज रात में इसके नतीजे आ रहे हैं। वाइस President के लिए अभी भी नतीजे आने बाकी है, लेकिन आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा ये सब खुश हैं। जिस तरीके से पटना हाई कोर्ट का एडवोकेट एसोसिएशन का जो चुनाव चला था, काफ़ी ज़्यादा खुश है और सब विक्ट्री का साइन दिखा रहे हैं। और जब ये जनरल सेक्रेटरी थे तब से इनके साथियों ने कहा कि काफ़ी ज़्यादा ये ना किसी के साथ भेदभाव करते थे और काफ़ी ज़्यादा सबका ख्याल रखते थे। उसी का नतीजा है कि आज President पद के लिए जीते। साथ ही इनके साथ ही जनरल सेक्रेटरी अभी जो जयशंकर है वो भी जीते हैं और ये भी काफ़ी खुश हैं। इस तरह की खबरों के साथ हमारे साथ बने रहे, लगातार हम आपको अपडेट दिखाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।